अगर आपका अकाउंट एसबीआई बैंक में है तो आप घर बैठे अपने मोबाइल से ही नई चेक बुक कैसे ऑर्डर कर सकते हैं, इस वीडियो में हम जानेंगे। अगर आपके अकाउंट के साथ पहले से कोई चेक बुक नहीं है तब भी आप ऑर्डर कर सकते हैं, और अगर आपकी चेक बुक ख़त्म हो चुकी है और आप फिर से नई चेक बुक ऑर्डर करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, yono app की आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो आप प्ले स्टोर में जाकर yono app डाउनलोड कर लीजिए और जो भी मोबाइल नंबर आपके रजिस्टर हैं एसबीआई बैंक में, उस नंबर से आपको yono app के अंदर लॉगिन करना पड़ेगा। ठीक है, साइन इन कर लीजिए। हमारा अकाउंट पहले से बना हुआ है yono app पर, तो चलिए हम यहाँ पर लॉगिन कर लेते हैं। ओके, तो हमारा अकाउंट जो है वो यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। अभी यहाँ पर आपको देखिए नीचे की तरफ सर्विस रिक्वेस्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करिए। और अभी यहाँ पर आपको अगर आपने पहले से कोई सर्विस कर रखी है ऑर्डर तो उसको आप यहाँ पर देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको व्यू मोर पे क्लिक करना है। ठीक है, अभी यहाँ पर एसबीआई बैंक जितनी भी प्रकार की सर्विसेज देता है उन सभी की लिस्ट आ जाएगी। आप ना सिर्फ अपनी चेक बुक ऑर्डर कर सकते हैं बल्कि और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर आप नया एटीएम ऑर्डर कर सकते हैं और कई ऑप्शन आपको मिलते हैं। हम यहाँ पर बुक करने वाले हैं, चेक बुक ऑर्डर करने वाले हैं, तो यहाँ पर चेक्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए आप। तो यहाँ पर हम क्लिक कर लेते हैं। अभी यहाँ पर देखिए आपको कई ऑप्शन मिल रहे हैं। तो यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट चेक बुक का ऑप्शन मिलेगा, आप सिंपली इस पर एक बार क्लिक कर दीजिए। अभी यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, जैसे कि सबसे पहले अमाउंट सिलेक्ट करनी है, तो यहाँ पर अकाउंट हम सिलेक्ट करेंगे, ये वाला हमारा अकाउंट है तो ये हमने सिलेक्ट कर लिया। अभी नंबर ऑफ जो चेक्स में कितने पन्ने होने चाहिए वो सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर दस पेज की चाहिए, पच्चीस की चाहिए, पचास की, आप अपने हिसाब से यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर इसकी टर्म और कंडीशन है, दोनों एक्सेप्ट कर लीजिए। यहाँ पर हम सिलेक्ट कर लेते हैं। अभी आपको यहाँ पर नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है, तो यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। अभी डिलीवरी के लिए एड्रेस कौन सा आप सिलेक्ट करना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर लीजिए यहाँ पर। तो हमारा जो रेजिडेंस एड्रेस है वो हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। अगर आपने लास्ट बार कोई चीज़ मंगवाई है तो वो सिलेक्ट कर सकते हैं, नया एड्रेस डालना चाहें तो यहाँ पर डाल सकते हैं। हम यहाँ पर जो रजिस्टर्ड एड्रेस है वही सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जैसे आप रजिस्टर्ड एड्रेस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका एड्रेस एक बार आ जाएगा। आप इसको चेक कर लीजिए, देख लीजिएगा अच्छे से। अगर आपको गलत लगे तो आप नया एड्रेस यहाँ पर डाल सकते हैं। हम यहाँ पर नेक्स्ट जो बटन है इस पर क्लिक करेंगे एक बार। अभी फिर से आपको कंफर्म करने के लिए बोला जाएगा तो कंफर्म कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर कंफर्म बटन बटन पे क्लिक कर दीजिए। अभी यहाँ पर देखिए थैंक यू का मैसेज आ गया है, your cheque book request has been with reference number ये है और एक्सेप्ट हो चुकी है। ठीक है, अभी आपकी जो चेक बुक की रिक्वेस्ट हमने करी है वो एक्सेप्ट हो चुकी है। कुछ ही दिनों में, पाँच सात दिन के अंदर अंदर आपके घर पर आपकी जो चेक बुक है एसबीआई बैंक की वो आ जाएगी। ठीक है, अगर आप इसका स्टेटस चेक करना चाहें बाद में तो कैसे कर सकते हैं, चलिए आपको बताते हैं। ओके पे क्लिक करेंगे और फिर से यहाँ पर नीचे की तरफ जो सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन है इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर पेंडिंग रिक्वेस्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर आपने जितनी भी रिक्वेस्ट करी होगी उन सभी की लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी। ठीक है, यहाँ पर एक बार दिखा नहीं रहा है लेकिन यहाँ पर दिखा देगा। ठीक है, इस प्रकार से आप घर बैठे अपने मोबाइल से एसबीआई बैंक की cheque book order कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thank you.